हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग अपना चैप्टर कर रहे हैं cell स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। तो बच्चे जो आज हम चैप्टर ये टॉपिक करेंगे, सो आज हम जो आ, फिर से टॉपिक करेंगे वो है आपका organism show variety in cell number, cell shape and cell size. ठीक है, क्या देखेंगे? Organism show variety in cell number, cell size and cell shape. Clear? कि जो ऑर्गेनिज्म है उनमें क्या है आपका कि सेल्स की डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी रहती है। ठीक है, डिफरेंट वैरायटी रहती है जिसमें cell नंबर आते हैं आपके, cell शेप आती है एंड cell साइज आते हैं। ठीक है बच्चे, तो बच्चे इसमें क्या है आपका कि डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं उनमें क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स के cell होते हैं। ठीक है, अब वो उनमें भी वैरायटी होती है कि cell नंबर कौन से हैं, लाइक यूनिसेलुलर है या मल्टी सेलुलर है, cell का साइज़ कैसा है, लार्ज है, स्मॉल है, या फिर cell की शेप कैसी है। ठीक है, सो सबसे पहले हम देखेंगे variety in number of cell. Number one is variety in variety in number of cells. ठीक है, कि जो नंबर ऑफ सेल्स होते हैं बच्चे उनमें कौन कौन सी वैरायटी है। ठीक है, अब आपको पता है कि जितने भी आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, ठीक है, कि जितने भी आपके बच्चे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं they are all made up of cells. ठीक है, कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो किन से बने होते हैं, वो आपके cell से बने होते हैं। ठीक है, बट जो नंबर ऑफ cell है वो वेरी करता है फ्रॉम ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म। कुछ ऑर्गेनिज्म होंगे जिसमें एक cell होगा, कुछ होंगे जिसमें मल्टीपल मल्टीपल सेल्स होंगे। ठीक है, अब कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें वन cell होगा या सिंगल cell होगा, उनको आप बोलोगे यूनिसेलुलर, एंड वो ऑर्गेनिज्म जिनमें वैरायटी होगी नंबर ऑफ सेल्स की उसको बोलोगे आप मल्टी सेलुलर। ठीक है, <coughs> देखिए जिसमें आपका सिंगल cell होगा उसको आप बोलोगे यूनिसेलुलर। क्या बोलोगे? यूनिसेलुलर। एंड जिसमें मल्टीपल सेल्स होंगे उसको आप बोलोगे मल्टी सेल्यूलर मल्टी ठीक है, उसको आप क्या बोलोगे बच्चे? मल्टी सेल्यूलर ठीक है, वो ऑर्गेनिज्म जिसमें सिर्फ़ एक cell प्रेजेंट होगा, वो होगा आपका यूनिसेल्यूलर एंड वो ऑर्गेनिज्म जिसमें बहुत सारे सेल्स होंगे नंबर ऑफ़ सेल्स प्रेजेंट होंगे, उनको आप बोलोगे मल्टी सेल्यूलर ठीक है। So the simplest living organism जो एक सिंपलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है, उसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही cell प्रेजेंट होता है उसकी बॉडी में, ठीक है? एंड उस ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म या फिर आप बोल सकते हो the organism which are made up of only one cell are called unicellular organism ठीक है? अब यूनी का मतलब क्या होता है बच्चे? Uni means one uni means one and cellular means cell uni mean one and cellular means cell. Clear? Uni का mean one and cellular means cell. Clear है आपको? अब आप देखिए कि one cell is also called single cell ठीक है? जो वन cell होगा उसको आप सिंगल cell बोलोगे। So the unicellular organism are actually single celled organism ठीक है? कि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं बच्चे, उनको आप बोलते हो सिंगल cell ऑर्गेनिज्म ठीक है? इसकी कुछ एग्जाम्पल्स कौन सी होंगी आपकी? मैं सबसे पहले अगर हम यूनिसेलुलर की ही बात करते हैं तो यूनिसेलुलर में आप देखिए यूनिसेलुलर क्या है बच्चे आपकी? सिंगल cell ठीक है? यूनिसेलुलर क्या है आपका? सिंगल cell सो इसकी कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपकी अमोइबा ठीक है? इसकी एग्जाम्पल क्या है आपका? अमोइबा एंड बैक्टीरिया और भी बहुत सारी एग्जाम्पल्स रहती हैं। अमोइबा एंड बैक्टीरिया ठीक है? इसकी एग्जाम्पल है बच्चे अमोइबा एंड बैक्टीरिया ठीक है? सो, जो single cell of all these organism behave as a complete organism ठीक है? अगर कोई ऑर्गेनिज्म है उसमें एक सिंपल cell या सिंगल cell भी है तो वो भी सेम वैसे ही बिहेव करेगा जैसे एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बिहेव करता है ठीक है? एंड एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है बच्चे वो सेम वैसे ही चीज़ें परफॉर्म करेगा जो एक लाइफ को चलाने के लिए निसेसरी चीज़ें होती हैं, वही सब एक सिंगल cell भी प्रोवाइड करेगा, ठीक है? जैसे मल्टी सेलुलर वर्क करते हैं, वैसे ही यूनिसेलुलर भी जो है वर्क करता है, ठीक है? अब आपको पता है ना अमोइबा कैसा होता है, इस टाइप का, तो अमाइबा में क्या होता है, आपका सिंगल cell जो होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो बाकी जितने भी बेसिक फंक्शंस हैं लाइक फूड कैप्चरिंग, आपका डाइजेशन, आपकी respiration, movement, response to environmental changes, removal of waste and reproduction etcetera, they are all performed by the single cell of amoeba, ठीक है। एंड सिमिलर फंक्शंस जैसे आपके जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स रहते हैं बच्चे, वो सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है उनमें क्या होगा, वेरियस वेरियस ऑर्गन सिस्टम या ऑर्गन्स हो गए which are made up of many many different types of cell. So the organism which are made up of many cells they are called multi cellular organisms, ठीक है। अब अगर हम मल्टी सेलुलर की बात करें, multi means many and cellular means cell, cellular, ठीक है। मल्टी सेलुलर क्या होता है बच्चे, multi means many and your cellular means cell. अच्छा, multi means many and cellular means cell. तो मल्टी सेलुलर में क्या होता है कि बहुत सारे एक ऑर्गेनिज्म में जब बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं उनको कहते हैं मल्टी सेलुलर, ठीक है। अब डिपेंड करता है बच्चे साइज पे कि multi cellular organisms are may be made up of millions, billions या ट्रिलियन cell से वो बना हो, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ जितने भी आपके मोस्टली जो प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं, ठीक है, वो उनमें क्या होता है आपका मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। जितने भी मोस्टली ऑलमोस्ट जितने भी आपके प्लांट्स या फिर जो आपके एनिमल्स हैं उनमें क्या होता है आपका मल्टी सेलुलर प्रेजेंट होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप ले लो एक रोज़ प्लांट या फिर एक नीम ट्री। तो बच्चे इसमें <coughs> एग्जाम्पल है आपकी मल्टी सेलुलर में rose plant, neem tree, rat and human being, ठीक है। ये सब आपकी जो है ये किसकी एग्जाम्पल्स हैं बच्चे, ये सब आपकी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की एग्जाम्पल है। किसकी? Multi cellular organism, clear. Multi cellular organisms की बच्चे ये क्या है आपकी एग्जाम्पल है, ठीक है, which are made up of many many cells join together. अब बच्चे जो आपका variety in shape of cells के बारे में पढ़ेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्या है बच्चे आपका? नेक्स्ट आपका variety in shape of cells. पहले हमने किया number of cell, number of cell में था आपका यूनिसेल्यूलर एंड मल्टी सेल्यूलर, ठीक है, वो दो थे आपके नंबर ऑफ cell में। अब अगर हम शेप की बात करें तो बच्चे शेप भी क्या होती है कि मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करें तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के cell प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब जितने cell होंगे डिफरेंट उतनी उनकी शेप्स होंगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कौन कौन सा, अगर हम नर्व की बात करें, नर्व cell इस टाइप का होता है नर्व cell, ठीक है। ये कौन सा cell है आपका? नर्व cell, क्लियर। ये कौन सा cell है बच्चे आपका? नर्व cell, ठीक है। या फिर आप इसको बोल सकते हो एनिमल cell, या फिर आप इसको न्यूरॉन भी कहते हो, न्यूरॉन और एनिमल cell, क्या बोलते हो इसको? एनिमल cell. तो बच्चे जो जितने भी cell होंगे ना आपके, उन सब की शेप क्या होगी? डिफरेंट होती है। जैसे एक नर्व cell है, मसल cell है, ठीक है, बोन cell है, फिर आपका आरबीसी है, एपिडर्मल cell है, ये सब क्या है? डिफरेंट डिफरेंट सेल्स। अच्छा, ये है आपका नर्व cell, ठीक है। इसी तरह आपका और कौन सा cell है? मसल cell, मसल cell, ठीक है। <coughs> बच्चे मसल सेल्स कैसे दिखते हैं आपके? इस टाइप के, ठीक है। मसल cell जो है इनको भी आप एनिमल cell बोलते हो, क्या बोलते हो? एनिमल cell, ठीक है। अब बच्चे जो नर्व cell मैंने आपको पहले बताया वो किस टाइप का होता है? वो एक लॉन्ग एंड ब्रांच्ड टाइप का होता है, ठीक है। और जो आपका मसल cell जो आप देख रहे हो इसमें क्या होता है कि एक स्पिंडल शेप होती है दोनों साइड से। सो मसल cell बच्चे uh, ऐसे देखने <coughs> को लगता है कि नर्व cell आपको पता चल गया कि वो ब्रांच टाइप होता है एंड जो मसल cell है वो बोथ एंड से पॉइंटेड होता है लाइक स्पिंडल शेप।
सो इसी <coughs> तरीके से क्या होता है कि नर्व सेल्स जो है वो डिफरेंट डिफरेंट दिखते हैं ना, या फिर हर cell जो है उनकी शेप क्या होती है, डिफरेंट होती है। अब जो नर्व cell था बच्चे, वो क्या करता है कि वो जितने भी मैसेजेस होते हैं आपके ब्रेन एंड बाकी अदर बॉडी पार्ट्स को लेके, वो उनको क्या करता है, रिसीव एंड ट्रांसमिट करता है, ठीक है। मैसेजेस को रिसीव एंड ट्रांसमिट करता है नर्व cell. एंड जो आपका मसल cell है वो क्या करता है, पूरी बॉडी में आपकी, आपको पता है ना हर बॉडी के पार्ट्स जो होते हैं, मुझे मसल cell क्या करता है, आपके जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं उनमें जो मूवमेंट्स होती हैं वो कौन करता है, आपका मसल cell, ठीक है। इसी तरह नर्व cell एंड जो मसल cell है <coughs> वो एक्चुअली क्या है, वो स्पेशलाइज्ड एनिमल cell होते हैं और वो क्या करते हैं, एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करवाते हैं एनिमल्स बॉडी में, ठीक है। अब बच्चे सेल्स क्या हैं, उनकी डिफरेंट शेप है एंड डिफरेंट साइज है और वो क्या करते हैं कि डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं, राइट। तो आप बोल सकते हो कि <coughs> हर cell जो है वो एक स्पेशलाइज्ड जॉब परफॉर्म करता है, ठीक है। सबका फंक्शन जो होता है वो स्पेसिफिक रहता है। फॉर एग्जांपल बच्चे, जैसे मैं बताती हूँ कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के cell हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आपका रेड ब्लड cell है, ठीक है, रेड ब्लड cell हो गया, आपका वाइट ब्लड cell हो गया, ठीक है, रेड ब्लड cell हो गया, वाइट ब्लड cell हो गया, बोन cell हो गया and epidermal epi epidermal cell हो गया, जाइलम cell हो गया, ठीक है। ये सब क्या है बच्चे आपके, ये आपके डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के cell हैं, ठीक है। या फिर आपका फ्लोएम cell हो गया, क्लियर। ये सब क्या है आपके, एक और अगर हम बात करें तो वो है आपका photosynthetic cell, photo synthetic cell, ठीक है। ये सब क्या है बच्चे आपके डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के cell हैं, या फिर आप बोल सकते हो एनिमल सेल्स हैं, ठीक है। इनका क्या है आपका, क्लियर बच्चे, ये क्या है आपका, कुछ ऐसे सेल्स हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के cell हैं जिनका क्या काम है कि ये अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस जो है वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है। इसी तरह जो शेप <coughs> होती है किसी भी cell की वो हेल्प करती है उसकी फंक्शनिंग में, ठीक है। जैसे नर्व सेल्स अगर लॉन्ग है या फिर वायर लाइक प्रोजेक्शन है कमिंग आउट ऑफ it जो आपने देखा, तो वो क्या करता है नर्व cell कि वो मैसेज लेते हैं और पूरी बॉडी में ट्रांसफ़र करते हैं ना, ब्रेन से बाकी पूरी बॉडी में, ठीक है। तो अगर हम बात करें आपके मसल सेल्स की, तो जितनी भी मूवमेंट होती है आपकी बॉडी में वो सब कौन करवाता है, आपका मसल cell, क्लियर।
एंड जो आपका ये रेड ब्लड cell है बच्चे, ये किस टाइप के होते हैं? ये स्फेरिकल इन शेप होते हैं। एंड जो रेड ब्लड cell है, ये क्या करते हैं? ऑक्सीजन को कैरी करते हैं आपकी बॉडी में, ठीक है? आपकी पूरी बॉडी में जो ऑक्सीजन कैरी आउट कैरी करते हैं, वो आपके आरबीसी करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें आपके डब्ल्यूबीसी की वाइट ब्लड cell तो उनकी एक इरेगुलर शेप होती है एंड वाइट ब्लड cell क्या करते हैं, वो जितने भी बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं, उनको क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं, ठीक है? एंड उसके बाद आपको जो बाकी डिजीजेज होती है, उनसे बचाते हैं, ठीक है? अब अपनी हायर क्लासेस में पढ़ोगे इन सब के बारे में, इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, लाइक जाइलम होता है, ये एक ट्यूब लाइक प्लांट cell होता है एंड ये क्या करता है वाटर एंड मिनरल सॉल्ट को कैरी करता है from the roots of the plants to its leaf ठीक है। ये किसमें होता है प्लांट cell जो ये जाइलम है, ठीक है, जाइलम है, ये फ्लोइम है, या फिर फोटोसिंथेटिक cell है, ये सारे सेल्स किसमें आते हैं बच्चे, ये आते हैं आपके प्लांट cell में, ठीक है। और जो बाकी वाले थे ऊपर वाले, वो आते हैं आपके एनिमल cell में। क्लियर? क्लियर? सो जो आपके फ्लोइम सेल्स हैं, ये आ, ये ट्यूब लाइक प्लांट cell हैं, जिनमें क्या होता है, थिन वॉल होती है और ये क्या करते हैं, लीव से फूड कैरी करते हैं और बाकी जो पा, पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के उनको सेंड आउट करते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें फोटोसिंथेटिक सेल्स की, तो ये क्या करते हैं, इनमें क्लोरोफिल होता है और ये क्या करते हैं कि फूड को प्रिपेयर करते हैं बाय फोटोसिंथेसिस, ठीक है। फोटोसिंथेसिस तो आपको पता ही है क्या होती है, तो बस यही सब चीज़ें थी। अब नेक्स्ट है आपका variety in size of cell. चलिए अच्छा, नेक्स्ट क्या है आपका <coughs> sorry variety in size of cell. अब आपको पता है कि डिफरेंट साइज़ के सेल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, डिफरेंट साइज़ के होते हैं, ठीक है। ठीक है, क्या होता है आपका कि सेल्स जो हैं वो क्या आपके डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के होते हैं, ठीक है। और आपके जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में सेल्स होते हैं, ठीक है, मे बी वो स्मॉल होंगे या फिर मिलियंस ऑफ आपके सेल्स जो होंगे वो लार्ज होंगे या फ्यू सेंटीमीटर्स के होंगे, ठीक है। And most of the cell अगर आप देखोगे तो वो एक्सट्रीमली इतने स्मॉल होते हैं कि वो आप उनको नेक्ड आई से नहीं देख सकते हो, ठीक है। कुछ cell ऐसे होते हैं जिनको आप अपनी, मैं बताती हूँ, कुछ cell ऐसे होते हैं जिनको आप नेक्ड आई से देख सकते हो और कुछ cell ऐसे होते हैं जिनको आप माइक्रोस्कोप से देख सकते हो, क्लियर? ये दो होते हैं, एक जिनको आप नेक्ड आई से देख सकते हो और एक वो जिनको आप माइक्रोस्कोप से देख सकते हो, ठीक है। दो टाइप्स के होंगे। तो मोस्ट ऑफ the cell जो आप लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाते हो वो क्या होते हैं आपके, आप उनको माइक्रोस्कोप से देख सकते हो। क्यों? क्योंकि वो आप उनको <clears throat> सिर्फ उन्हीं से देख सकते हो। क्यों? क्योंकि जैसे आपको पता है कि अगर हम बैक्टीरिया cell की बात करें, ठीक है, अगर हम बैक्टीरिया cell की बात करें तो वो क्या होगा आपका माइक्रो माइक बहुत मतलब इतना स्मॉल होगा और उसकी लेंथ कितनी होती है, zero point one micrometer to zero point five micrometer, ठीक है। इनफैक्ट कि जो माइक्रो बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा होता है ना बच्चे, वो क्या होता है, स्मॉलेस्ट cell है, ठीक है। अगर आपको पूछेंगे कि कोई की वजह से स्मॉलेस्ट cell, तो आप बोलोगे बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा, बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा। सो ये आपका बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा जो है आपका स्मॉलेस्ट cell, क्या है आपका स्मॉलेस्ट cell, ठीक है। अगर आपको कोई पूछेगा स्मॉलेस्ट cell के बारे में तो आप बोलोगे बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा। अगर बात की जाए लार्जेस्ट cell की तो आपको पता है कि जो ऑस्ट्रिच का एग होता है, सो बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा जो है बच्चे वो स्मॉलेस्ट cell है। अगर बात की जाए लार्जेस्ट cell की तो लार्जेस्ट cell में आता है आपका बर्ड्स एग, ठीक है। लार्जेस्ट cell में क्या आता है आपका बर्ड्स एग। तो बच्चे जो आपके लार्जेस्ट cell होते हैं, पहले अगर हम स्मॉलेस्ट cell की बात की जाए तो स्मॉलेस्ट cell को आप नेक्ड आई से नहीं देख सकते एंड uh, जो आपका नेक्ड आई से जिनको आप नहीं देख सकते उनको आप देखते हो माइक्रोस्कोप से, ठीक है, उनको आप देखते हो माइक्रोस्कोप से। और आपका जो लार्जेस्ट cell है जैसे आपका बर्ड्स एग है तो उनको नेक्ड आई से आप इजीली देख सकते हो, right. And some of the cell, so largest cell कौन सा आ गया आपका बर्ड्स एग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपने क्या देखा था बच्चे, नेक्स्ट आपने देखा था cells, tissues, organ, organ system and organism. ठीक है, आपने क्या देखा था इनमें कि सेल्स क्या होते हैं, टिश्यूज़ क्या होते हैं, ऑर्गन्स क्या होते हैं, ऑर्गन सिस्टम क्या होते हैं एंड ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं। ठीक है, सो सबसे पहले आपने क्या देखा था बच्चे कि जो cell होते हैं वो क्या होते हैं आपके स्मॉलेस्ट यूनिट। ठीक है, सेल्स क्या थे आपके smallest unit of life which has definite structure and performs a specific function. For example आपने देखा था जैसे muscle cell, nerve cell, bone cell, RBC, WBC, epidermal, phloem, xylem, photosynthetic cell, वो सब क्या थे आपके सिंपल cell थे। फिर टिश्यूज़ क्या होते हैं कि जब बहुत सारे सेल्स जो हैं वो कम्प्लीटली मिला के कंबाइनली टुगेदर जब एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करें उसको आप बोलते हो टिश्यू। ठीक है, कि ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या बोलते हैं टिश्यू। क्या बच्चे कि जो ग्रुप ऑफ cell होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स को बोलते हो आप टिश्यू। फिर ऑर्गन क्या होते हैं बच्चे, ग्रुप ऑफ टिश्यू को बोलते हैं ऑर्गन्स। ग्रुप ऑफ, ठीक है, ग्रुप ऑफ टिश्यूज को कहते हैं organ and group of organs को कहते हैं organ system. Group of organ को कहते हैं organ system and group of organ system को कहते हैं organism. Group of group of organ system को बच्चे कहते हैं ऑर्गेनिज्म। ठीक है, अब आप एक बात देखिए कि जब आपके बहुत सारे सेल्स जो हैं, जैसे अगर मसल cell जो हैं सिमिलर टाइप के cell जब उनका ग्रुप बनता है और वो क्या करते हैं एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करते हैं तो उनको बोलते हो आप टिश्यूज। क्लियर, उनको क्या बोलते हो आप टिश्यू। तो आपको पता है कि जो आपके मसल cell होते हैं उनका क्या काम होता है कि आपकी बॉडी में जितनी भी मूवमेंट्स होती हैं उनको कौन परफॉर्म करवाता है आपके टिश्यूज़। ठीक है, और अगर हम ऑर्गन की बात करें तो बहुत सारे टिश्यूज़ मिला के एक ऑर्गन बनाते हैं, फिर वो एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करते हैं, तो वो ऑर्गन में आता है आपके हार्ट, स्टोमक, ब्रेन या फिर लंग्स। ठीक है, फिर अगर हम ऑर्गन सिस्टम की बात करें तो जो आपका ऑर्गन सिस्टम है वो क्या होता है कि interconnected organs, group of interconnected organs जो होते हैं वो जब एक साथ फंक्शन परफॉर्म करवाते हैं करते हैं तो उनको बोलते हैं ऑर्गन सिस्टम। और जब बहुत सारे आपके ऑर्गन सिस्टम्स जो हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, एक पर्टिकुलर एक सिंगल ऑर्गेनिज्म, है ना। ऑर्गेनिज्म क्या होता है आपका? ऑर्गेनिज्म एक एनिमल या फिर एक प्लांट है which exists on its own, ठीक है। So an organism is made up of many different organ system which work together to perform all the functions which are necessary for maintaining the life. तो इसका ऐसे बनता है structure, cell, tissues, organs, organ system and your next is organism. Clear बच्चे? ये आपकी क्या है आपका, ये एक पूरा फ्लो चार्ट टाइप है, ठीक है, कि सेल्स बनते हैं आपके टिश्यूज से, ठीक है, मतलब टिश्यू बनते हैं cell से, फिर ऑर्गन बनते हैं टिश्यू से, ऑर्गन is organ system बनता है ऑर्गन से, एंड ऑर्गेनिज्म जो है वो इन सब चीज़ों से बनता है, ठीक है। अब बच्चे इनके जो क्वेश्चन आंसर है वो हम लोग, मैं आपको वो हर रोज़ सेंड कर रही हूँ। मैं आपको इसीलिए पिछला जो है वो फिर से रिवाइज़ करवा रही हूँ सो that आपको एक बार रिवाइज़ हो जाए एंड इजीली आपके जो ये क्वेश्चंस जो हैं वो इजीली आप उनको क्लियर कर सको। तो यही एक पूरा चैप्टर था आपका जिसमें आपने ये सब चीज़ें पढ़ी। क्या क्या पढ़ा आपने बच्चे? सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमने देखा कि cell क्या होता है, उसके स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा, फिर डिस्कवरी पढ़ी कि डिस्कवरी ऑफ cell क्या होता है, जैसे रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था। फिर हमने पर्टिकुलर सेल्स पढ़ा, बेसिक होता क्या है एंड उसके पार्ट्स पढ़े कि सेल्स में कौन कौन से पार्ट हैं, जैसे cell मेम्ब्रेन होता है जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, साइटोप्लाज्म होता है, न्यूक्लियस होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, cell वॉल होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, लार्ज वैक्यूल्स होते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर हम बात करें स्ट्रक्चर ऑफ cell की, तो स्ट्रक्चर ऑफ cell हमारे दो थे, एक था एनिमल cell और एक था आपका प्लांट cell, ठीक है। हमने कुछ ऐसी चीज़ें देखी थी कि जो एनिमल cell में नहीं प्रेजेंट होती बट प्लांट cell में प्रेजेंट होती है, वो कौन कौन सी थी थी एक था आपका लार्ज वैक्यूल, एक था आपका क्लोरोप्लास्ट एंड एक था आपकी cell वॉल। ये तीन चीज़ें जो थी वो एक्स्ट्रा थी आपकी प्लांट cell में, बट एनिमल cell में ये सब चीज़ें प्रेजेंट नहीं थी। फिर हमने कंपैरिजन पढ़ा इन दोनों का एंड सिमिलैरिटीज़ की, डिफरेंस किया उन दोनों में क्या होता है। एंड then हमने पढ़ा prokaryotic cell and eukaryotic cell, ठीक है, कि प्रोकैरियोटिक cell में क्या होता है कि रियल न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है, जस्ट उसमें एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है बट नो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन।
ठीक है? और अमाइबा cell में क्या होता है, एक रियल न्यूक्लियस होता है विद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। एंड उसके बाद आज हमने किया वैरायटी इन के ऑर्गेनिजम्स में वैरायटी होती है number of cells, cell number में, cell शेप में एंड cell साइज में, ठीक है। कि अगर हम cell नंबर की बात करें तो उसमें आएगा आपका यूनिसेलुलर एंड मल्टी सेलुलर। और अगर हम शेप की बात करें तो वो डिफरेंट डिफरेंट शेप रहती है, जैसे नर्व cell की अलग है, मसल cell की अलग है, आरबीसी की अलग है, डब्ल्यूबीसी की अलग है, ठीक है। सबकी डिफरेंट डिफरेंट शेप रहती है एंड डिफरेंट टाइप्स के cell होते हैं। एनिमल सेल्स डिफरेंट होते हैं एंड प्लांट सेल्स डिफरेंट होते हैं और इन इनके फंक्शंस भी क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। फिर हमने देखा variety in size of cell, कुछ cell स्मॉल होते हैं और कुछ cell लार्ज होते हैं। फिर हमने देखा सेल्स क्या होते हैं, टिश्यू क्या होते हैं, organ, organ system and organism क्या होते हैं, ठीक है। यही सब चीज़ें हमने स्टडी की। सो, यही जो मैंने अभी तक आपको पूरा इस टॉपिक के बारे में स्टडी करवाया, तो बच्चे वो क्या था आपका पूरा का पूरा चैप्टर जो था वो यही था। कौन सा? Cell स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। बिल्कुल इजी चैप्टर था, कुछ इसमें एक्स्ट्रा करने की, एफर्ट्स करने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी। बिल्कुल अच्छे से हमने इसको दो बार इनके टॉपिक्स को रिवाइज़ कर लिया। I don't think आप आपको फिर से कुछ खुद से पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने इन टॉपिक्स को अच्छे से रिवाइज़ कर लिया हुआ है। अब आपका काम क्या है कि जो इसके ये क्वेश्चंस हैं, very short, short, long, multiple and ये आपके जो high order thinking skills question होते हैं, इनको आपने खुद से पढ़ना है। मैं तो आपको नोट सेंड कर रही हूँ, बट आपने क्या खुद से भी ट्राई करनी है। आप देखिए कि जो मैंने आपको पढ़ाया क्या वो आपको क्वेश्चन आंसर आप इतने कैपेबल हो पा रहे हो कि आप क्वेश्चंस के आंसर को सॉर्ट आउट कर सको। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है then you can ask me any time, any time. Okay, चलिए यहीं तक रखिए आज। Thank you so much.